नमस्कार दोसों आप शुभी का बहुत बहुत श्वागते दोसों केशे हैं आप शुभी उम्मीद करते ही कि बगवान श्री ग्रेश hierarchy की ऐशर भाष एच्छी होंगे अपने घर में मंगल मैश्तिती में होंगे जिए दोसों दोसों आप शुभी को बता दी कि अब आपका एक और नया अश्र में आ चुका है अब आप शुबी के लिए जुनकाल में बहुत ये अच्छे खुश खबरी भगवान ग्रेंट्श के अशिरबाश्य आपको प्राप्त होने वाले हैं जिहां दोसों आपको बता दी कि आज शाम के पांच बजे के बाद आप शुबी के जुनकाल में आपको पांच नए शुब समचार मिलने वाले हैं जिहां दोसों आप शुबी को बता दी कि भगवान आपको बहुत बड़ी चीज देने वाले हैं जिनें पाकर आप खुशी से बिल्कुल ही गदगद हो जाएंगे जिहां दोसों बशरती अब आपकी जरुत होती है कि निशबी चीजों को बिल्कुल ही प्रेम भावशे लेने का जिहां दोसों कि दोसों बहुत शारी से जातक होते हैं कि चीजों को शुनते ही कुशी से उच शुब आराब धो शक्ती है इनके लिए आपको कौन सी बातों का ध्यान रखना है कौन कौन शे चिए कारियों में आपको काीर करना है और कौन से च्छीं को लेकर आपको बिलकुल ही शाउधन रहना है दोस्तों और इन शुबि की जानकारी आज के विडोओमें हम पूरी वि अब आपके जिनकाल में ये चमतकार होने वाले हैं। भगषियों का शमय क आपको देने वाले हैं। जिया दोस्तों, आप शिवी को बता दी, कि इने बातों को आप बिल्कुल भी मजाग मत समझीगा, कि दोस्तों बगवान चाहे तो ग्या नहीं कर शकते, जो उनकाल में अपने शिवी वक्तों को वे छण में जीरों से शोग तक पहुँशा सकते ही, जिया दोस्तों, बश हमें यह करना है कि अच्छे कर्म करना है, जिया दोस्तों, और जब बगवान का शमय आता है, तो दोस्तों, वह किशी न किशी रूप में हमें उनका परिणाम देही देता है, जिया दोस्तों, और वह शमय अब आच चुका है, जब आपके शारे दुखो का अंत होने वाले हैं और जो भी दुक के परिस्तियों से आप गुजर रहे थे दोसों उन से चुटकर आप मिलकर अब आपको कुछियो का मार्ग दिखाने वाले हैं जिहाहादोसों आपको बदा दे कि इंसान सची शरदाशी भगवान पर विश्वास करता है तो दोसों भगवान भी उन्हें शबी विश्वास करने वालों का दिल नहीं तोडता जिया दोस्तों चाहे जिसा भी हो भगवान अपने भक्तों की मदद किसी न किसी रूप में जरूर ही करते ही जिया दोस्तों और ये बात हमने आपको पिछले भी कई वीडियो में बताए हैं लेकिन दोस्तों आप शिवी को बता दें कि सची शर्दा होना शब्षी वेड़ी चीज है क्यों दोस्तों विश्वा सची शर्दा वो चीज है जिन से हम पत्थर में भी भगवान को प्राप्ट कर शकते ही जी दोस्टों तो दोस्टों अगर आपके अंदर भी शुच्चे भक्ती सच्चे विश्वास है तो दोस्टों वीडियो को एक प्यारा शुलाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में शच्चे मन से जैन शुरी गिनेश जी जरूर लिखेगा दो दोस्टों ये बात आपको बिल्कुल ही अपने ही अंदर रखना है ये बात कहीं पर भी आपको नहीं डिंडोरा पिटना है कि दोस्टों जहां भी आप इन बातों को डिंडोरा पिटते हैं तो दोस्टों वहीं शे आपकी जुनकाल की बुरे दोर की शुरूरात होती है मन के अंदर अपने दिल के अंदर छुपा कर रखे दोस्तों वीडियो को शुरूश लेकर अंतर तक ध्याश देके ये आपके जिम्यदारी होगी तो आई दोस्तों बात करते ही कि भगवान श्री ग्रेश जी के शित्पास शी आज शाम पांच बजे के बाद आपके जुनकाल में वो पांच बड़ी शुब समचार कौन-कौन शी है दोस्तों यह में अपनी वैसम दिंचरिया शिये कुछ में अपने परिवार और शमद्यों के लिए आवश निकाले इसी दोस्तों आप तरामुक्त और उर्जावान भी महशूर करेंगे अपनी परतिवा के दम पर अगर आपकी शाधनी को लेकर बात करें तो दोस्तों किशी भी विपरित परिश्तिती में भावनों के आवश में ना आए कोई लक्ष आपकी आँखों से ओजल हो सकती है परते कारी को ठंडे दिमाग से सोच विजार करके ही करें साथी बचों की शमस्याओं के शमधान में अपना अवश्य सयोग दें यह आपके लिए आवश्य होंगे और इसकी प्रांद दोसरी यह शमय आपके लिए आपके बदा दें कि भावनोंतों को रूप से जो समय है आपके लिए आपको श्रकार्तमंग महसूर हो सकता है जिसकी वज़र से जो भी विचार या फिर भाव आपके लिए अत्यांत आवश्य होंगे और इसकी प्रांद दोसरी आपके लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको बदा दें कि किसी धार्मिक कारे के प्रति आपकी रूची रहेगी श्रंतान की किसी एक्टिवीटी से स्वेंग को गरुवित महसूर करेंगी खर्चों के दि दोस्तों यह जो समय है आपके लिए अपनी इस आदत पर कंट्रोल करने का प्रयाश करें अपने एक्छापूती के लिए किसी भी परकार का रिक्स लेने की परविरति से इसमें आपको दूर रहना चाहिए और शक्ति दोस्तों आपके लिए समय होंगे आपको बता दें कि दोस्तों खुद को आर्थिक शौबरूप से शवल बनाने की आपकी कोशिस में सफल हो रही है लेकिन दोस्तों केवल पेशों की तरफ ही ध्यान देने की वज़शी व्यक्तिकत बातों को नदर अंदाज करना आपके रिए शमें भईश में तकलिफ दायक रह सकता है इसले दोस्तों रिलेशन्सिप को बहतरीन बनाने की कोशिश करते रहें क्योंकि यह आपके भई शमंदी सभी कारियों के रिए महत पूर्ण रहने वाले हैं और इसको प्राहत दोस्तों आपको बदा दें खीचे समाजिक शंसा में आपके अच्छे स्वयों की वज़शे आपका शमय मान शमान भी बढ़ने वाले हैं आप अपने दिंचरिया से हटकर कुछ नए किरिये कलापों और ज्यान वर्तक बातों को शिखने में भी अपना शमय वहतित करेंगे आपके व्यक्तिकत में यश्मी निखार अने वाले हैं और इसकी साथी दोस्तों यश्मी आर्थिक स पन होशकती है इसके साथी दोस्तों यश्मय आपके लिए जो समयोगे दोस्तों आपको बता दे कि बंटे हुए काम अचानक बिगड़ने के वजश्य आपको मांसिक तकलीप का शामना भी करना होगा फिर भी प्रस्तिती को पूरा समझ कर आगे बढ़ने की आपको आशकता कि आपको बदा दे कि आपकी किशी गलती की वजश्य ही आपको यह असफलता मिली है इसे मिटाने की कोशिच आपको फिर शेक करनी होगी और शके साथे दोस्तों आपको बदादे कि दूस्तों यह में कापी बाद घर में मेहमारों के आगमन शेख खुश्यनमा ववातार तथा एक दूसरी के मेल मिला भैत्रियन दिंजर्या शेयर रहात आपको तेरे वादे हैं और इसके प्राहत दोस्तों आपको बिदा दें कि कुछ श्मेट से आप श्वेंग का आत्म अवलोकन करने का जो प्रयाश कर रहे हैं इसके शकार्त में परिणाम जल्द ही आपके शाम रहती है तो इन पर आपको जो है रोक लगानी चाहिए यह आपके लिए यह बहतर शाक्त होंगे और इसके प्राहत दोस्तों में फिलाल आपको पस्तिति के शामने जुकना पड़ेगा यदि बाती अधिक नकार्तमक हो रही हो तो दोस्तों अपने आज पास की उर्जा को ब बढ़ सकती है और अगर आपकी केरेर को लेकर बात करें तो दोस्तों यह में दिन के दूसरे पक्ष में ग्रह गोचर आपके लिए अनुकूल है इसलिए दोस्तों दिन की शुरुआत होते ही आपको कार्यों शमंदी रूप रेखा बना लेना चाहिए ताकि दोस्तों समय का अधिक सदीक फाइदा उठाए जा सके परन्तु नोकरी तता वाईशाय में ध्यान रखें कि किसी परकार की वैस्ता में कोई दिकत भी आशकती है इसका आजिश में आपको ध्यान रखने की आशकता होगी इसके साथी दोस्तों वाईशाय की बाधाएं काफी हद तक आपकी आपको उचित परिश्रम करने की आशकता होगी जो कि आपको शफलता के रहा पर ले जाने वाली है दोस्तों नोकरी में आपके जो भी कारें उच टर पर ईशमी रहलें के साथी दोस्तों यह व्यक्तियों को अपनी मन पसंद और थर्टी मिलने से सुप सुचना आपको प्राप्त होगी जिसमें प्रमोशन की भी उम्मिद है वाईशाय में यह समय है आपके रिए अतरिक्त आई की भी सुब इस्ततियां बर रही है और इसके चाहते दोस्तों यह में आपके वाईशाय क भी तरीकेशे करने में काम्याब रहेंगे दोस्तों आपको बता दें कि जो समय आपके लिए हो शकता है कि गोई दिकत आने पर आप अपने वशुलों और फिर्शिद्धानतों से कुछ समझोता भी कर सकते हैं और अगर आपकी लव लाइफ को लेकर बात करें तो दोस्तों यह शुमे पारिवरिक जीवन ठेक रहेगा जीवन साथी के श्वास को लेकर कुछ चिंता रह शकती है परन्तु घर की विवास्ता सुचारू रूप से सलती रहेंगी और इसको प्राहत दोस्तों आपके लव लाइफ के लिए जीवन समय होंगे दोस्तों आपको बता दें क जीवन साथी के शाथ किसी पारिवरिक समस्या का जो है समस्या को लेकर ठकरार रह शकती है परन्तु आप अपनी सूच्वी दोवरा उसका अशर पारिवरिक शुर्षान्ती पर नहीं पढ़ने देंगे और इसके साथ दोस्तों यह श्मी आपके लव लाइफ के लिए जीव होंगे दोस्तों आपको बता दें कि अफ्यर्ष के मामलों में आपको यह में सावधान रहने की आवशकता होंगी अपनी कोई गुप्त बात बाहर आशकती है जिसका दूस्प्रभाव आपके बैवाई की जीवन पर भी पढ़ेगा तो दोस्तों यह श्मी इन सभी चीज़ में मौष्रम की वज़ए कोई अलर्जी होने की अशंका बन रही है बिना वज्या मेल जोल ना रखें एक आपके स्वास के लिए बैत रहोंगे और इसके प्राहत दोस्ते श्मी आपके स्वास के लिए जोल रहोंगे दोस्तों आपको बतातें कि शिर्मय भारीपन तथा मनो लेना जायी